बच्चों, इस वीडियो के थ्रू मैं आपकी पेपर नंबर थ्री और पेपर नंबर फोर से रिलेटेड जो कॉमन क्वेरीज हैं वो रिजॉल्व करूंगा और साथ में इन पेपर्स के अंदर जो कैंडिडेट्स मिस्टेक करते हैं उनको आपको किस तरह से अवॉइड करना है वो भी गाइड करूंगा। तो इस वीडियो के थ्रू मैं आपको पेपर नंबर थ्री और पेपर नंबर फोर से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट टिप्स हैं वो गाइड करूंगा। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से एंड तक देखिएगा। बहुत से स्टूडेंट्स चैनल पर ये क्वेरी करते हैं कि सर क्या हम अपने पेपर नंबर थ्री और पेपर नंबर फोर के अंदर जो आंसर्स हैं उनको ब्लैक बॉल पॉइंट पेन से सर्कल कर सकते हैं? तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि नहीं, पेपर नंबर थ्री और पेपर नंबर फोर के अंदर आपको अपने आंसर सर्कल करने के लिए सिर्फ एचबी पेंसिल का ही यूज करना है। आइए अब मैं आपको गाइड करता हूं कि किस तरह से आपको अपनी ओएमआर आंसर शीट के ऊपर सर्कल्स को फिल करना है। तो बच्चों, लेफ्ट साइड में जो है आंसर को सर्कल करने का करेक्ट मेथड बताया गया है और राइट साइड में सारे ही रॉन्ग मेथड्स हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि लेफ्ट साइड के अंदर जो आपका आंसर है उसको आपको कंप्लीटली सर्कल करना है और राइट साइड के अंदर जो रॉन्ग मेथड्स हैं वो बताए गए हैं। तो ना तो आपको अपने आंसर को टिक करना है, ना उसमें क्रॉस लगाना है, ना ही सेमी सर्कल करना है और ना ही आपको दो आंसर्स को सर्कल करना है। कई बार स्टूडेंट्स को ये लगता है कि इस क्वेश्चन के दो आंसर ठीक हैं तो स्टूडेंट्स दो आंसर को सर्कल कर देते हैं, लेकिन ये मेथड भी रॉन्ग है और जो करेक्ट मेथड है वो आपको लेफ्ट साइड में दिया गया है। तो आप इसी तरह से अपनी ओएमआर आंसर शीट के अंदर आंसर्स को सर्कल कीजिएगा। अगर किसी कैंडिडेट ने पहले अपने आंसर के ऊपर सर्कल लगा दिया है लेकिन अब वो उस आंसर को चेंज करना चाहता है, जैसे कि कई बार कैंडिडेट को लगता है कि मैंने गलत आंसर को सर्कल कर दिया है और मुझे इसे चेंज करना है, तो इसके लिए सबसे पहले जो आपने पहले सर्कल लगाया था उसको आपको कंप्लीटली इरेज करना है और उसके बाद ही आप अपने नए आंसर को कंप्लीटली सर्कल कीजिएगा। लेकिन ये बात ध्यान रखिएगा कि जो आपने पहले आंसर लगाया था उसे बड़े ध्यान से पूरी तरह से मिटा दीजिएगा और तभी नए सर्कल को डार्क कीजिएगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पेपर नंबर थ्री और पेपर नंबर फोर के अंदर नेगेटिव मार्किंग होती है और एक रॉन्ग आंसर देने पर कैंडिडेट के 0.25 मार्क्स डिडक्ट कर दिए जाते हैं। तो पेपर नंबर थ्री और पेपर नंबर फोर के अंदर आपको इस बात का ध्यान रखना है कि सबसे पहले आपको उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है जो कि आपने पहले से किए हुए हैं या जिनके आंसर्स के ऊपर आप 99.99% श्योर हैं। तो सबसे पहले सिर्फ उन्हीं क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कीजिएगा जो आपने पहले से किए हुए हैं या जिनके ऊपर आप 99.99% श्योर हैं। आइए मैं आपको इसको एग्जांपल से समझाता हूं। मान लीजिए किसी कैंडिडेट ने अपने पेपर नंबर थ्री और पेपर नंबर फोर के अंदर 42 क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किया है और इन सभी के आंसर करेक्ट हैं, तो इस तरह से आपके 42 मार्क्स सिक्योर हो जाते हैं। और मान लीजिए कि कैंडिडेट अपने 42 क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने के बाद 10 और क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करता है, लेकिन ये जो 10 क्वेश्चन है ये सिर्फ उसने तुक्के लगाए हैं और ये सारे ही इनकरेक्ट हैं, तो इन 10 क्वेश्चंस के रॉन्ग आंसर देने की वजह से उसके 2.5 मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे और जो उसका स्कोर है वो इन 10 रॉन्ग आंसर्स की वजह से 39.50 मार्क्स हो जाएगा और इस तरह से उसका ये पेपर रह जाएगा, वो इसको क्लियर नहीं कर पाएगा। अब कई स्टूडेंट्स यहाँ पर ये पूछते हैं कि सर क्या आईसीएआई एमसीक्यू पेपर्स में ग्रेस मार्क्स को प्रोवाइड करता है? तो बच्चों मैं आपको बताना चाहूंगा कि आईसीएआई एमसीक्यू पेपर्स के अंदर 0.25 टू 0.50 ग्रेस मार्क्स को प्रोवाइड करता है। अब मैं आपके साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मिस्टेक शेयर करना चाहता हूं जो कि लगभग 25% से ज्यादा स्टूडेंट एमसीक्यू पेपर्स में करते हैं और मोस्टली पेपर नंबर 3 के अंदर ही कैंडिडेट्स इस मिस्टेक को करते हैं। तो पेपर नंबर 3 के अंदर कई बारी क्वेश्चंस को क्वेश्चन पेपर के ऊपर सॉल्व करते समय कैंडिडेट्स जो क्वेश्चन का आंसर है उसको क्वेश्चन पेपर के ऊपर ही टिक कर देते हैं और इस आंसर को वो ओएमआर आंसर शीट के ऊपर सर्कल करना भूल जाते हैं। तो बच्चों आप इस बात का ध्यान रखिए कि आपको इस तरह की ब्लंडर मिस्टेक नहीं करनी है। अगर आप पेपर नंबर 3 के अंदर यानी कि मैथ्स के पेपर के अंदर कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं क्वेश्चन पेपर के ऊपर तो उसके आंसर को क्वेश्चन पेपर पर टिक ना करें और आपको बड़े ही ध्यान से उसके आंसर को अपनी ओएमआर आंसर शीट के ऊपर सर्कल करना है। कई स्टूडेंट्स हमें चैनल पर यह क्वेरी करते हैं कि सर क्या पेपर नंबर 3 के अंदर आईसीएआई हमें कोई रफ पेपर प्रोवाइड करता है या रफ आंसर शीट प्रोवाइड करता है? तो बच्चों मैं आपको बताना चाहूंगा जी हाँ, आईसीएआई आपको 2 से 3 रफ शीट्स आपके पेपर के साथ प्रोवाइड करता है और अगर आप चाहें तो आप अपने क्वेश्चन पेपर के ऊपर भी पेंसिल से रफ वर्क कर सकते हैं। लेकिन आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि जब आप अपने क्वेश्चन पेपर को इन्विजिलेटर को सबमिट करें तो उससे पहले आपको जितना भी आपने रफ वर्क किया है उसको क्वेश्चन पेपर के ऊपर से इरेज कर देना है। और बच्चों इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा कि पेपर नंबर 3 और पेपर नंबर 4 के अंदर आपको ओएमआर आंसर शीट के साथ साथ क्वेश्चन पेपर भी इन्विजिलेटर को सबमिट करना है। तो जैसे ही आपका पेपर खत्म होता है तो आपको एग्जामिनेशन हॉल को लीव करने से पहले अपना क्वेश्चन पेपर और अपनी ओएमआर आंसर शीट दोनों ही इन्विजिलेटर को सबमिट करनी है। टीम ग्रूमिंग एजुकेशन एकेडमी की तरफ से सभी स्टूडेंट्स को बेस्ट ऑफ लक। बच्चों इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। जय श्री श्याम।